हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक trigonometry table को लर्न करने की एकदम इजी trick बताऊंगी। और अगर आपके बोर्ड के पेपर में ये आएगा तो मुझे पक्का पता है कि आप अपने पेपर में इसको हंड्रेड परसेंट करके आएंगे। और ये बात ध्यान रखें, जब आपके पेपर में आए तो आप इस टेबल को पीछे के पेज पे बना लें और आपको और इजी पड़ेंगे और क्वेश्चंस करने के लिए। तो आइए मैं आपको trigonometry table की trick बताती हूँ कि कैसे आप इसको आसानी से कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमको इस टेबल को याद करना ज़रूरी है कि zero degree, thirty degree, forty five degree, sixty degree and ninety degree. और आपको ये भी याद रखने पड़ेंगे कि sine, cos, tan, cot, sec और कोसेक की कैसे लाइन वाइज लर्न करने हैं। उसके बाद आप देखिए, आपको सिर्फ साइन की जो वैल्यूज़ हैं इनको लर्न करनी पड़ेंगी, बाकी तो आप यूं ही कर देंगे, इन्हीं से आप एक ही से सारे कर देंगे। मैंने भी बस साइन का याद किया और मैं सारे अब कर लेती हूँ। तो देखिए इसकी trick कैसी है। तो देखिए साइन का आपने याद ही करा हुआ है तो ज़ीरो आता है, उसके बाद वन अपॉन टू, उसके बाद वन अपॉन रूट टू और रूट थ्री अपॉन टू और नाइन्टी डिग्री में वन। अब देखिए, अब साइन को तो आपने लर्न कर रखा है, अब कॉस वाले में क्या करना है, बस इसको एज it is reverse में अपोजिट ऐसे ऐसे करके लिख देना है। ये वाला इधर, ये वाला इधर, ऐसे ऐसे क्रॉस में ऐसे कर करके लिख देना है। जैसे नाइन्टी डिग्री वन है तो यहाँ लिख देंगे, रूट थ्री अपॉन टू इधर लिख देंगे, वन अपॉन रूट टू और वन अपॉन टू इधर लिख देंगे और ज़ीरो इधर लिख देंगे। तो देखिए ये तो आपने यूं ही कर लिया, बस इसको रिवर्स करके इधर को लिख देंगे। अब देखते हैं टेन। अब देखिए आपको सब में बस साइन, टेन और सेक इनको याद करना है इनको, और इसकी वजह से आप अगला वाला भी इसका कर लेंगे। तो देखते हैं टेन का, देखिए इसको आपको अब डिवाइड करना है, जैसे साइन और कोस को ज़ीरो और वन को डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, ज़ीरो। देखिए अगर आप वन को ज़ीरो से डिवाइड करते हैं तो वो not defined हो जाता है, लेकिन अगर कभी भी आप ज़ीरो को वन से डिवाइड करेंगे तो ज़ीरो ही आएगा। उसके बाद अब टेन थर्टी का देखते हैं, इसके अंदर देखिए आप टू से टू को कट ऑफ कर दीजिए, अगर आप डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, वन अपॉन रूट थ्री। अब देखिए अब फोर्टी फाइव वाले में नीचे से इधर से ऐसे नीचे का नीचे काट देंगे, अगर डिवाइड करेंगे तो क्या बचेगा, वन अपॉन वन। और हम नीचे के वन लिखते नहीं हैं, अगर वन अपॉन वन रहता है तो नीचे की वैल्यू की कोई नहीं रहती, तो ये वन ही रह जाएगा ऐसे।
अब देखिए सिक्सटी डिग्री है तो देखिए अब टू से टू कट ऑफ हो जाएगा अगर डिवाइड करेंगे पूरे को इससे, तो क्या बचेगा रूट थ्री अपॉन वन, तो नीचे वन लिखते नहीं है तो रूट थ्री। अब देखिए अब वन को ज़ीरो से डिवाइड करेंगे, मैंने यही बताया था अगर ज़ीरो को वन से करते हैं तो ज़ीरो आता है, लेकिन अगर वन को ज़ीरो से करते हैं तो वो नॉट डिफाइंड हो जाता है, इसलिए हम ये नॉट डिफाइंड लिख देंगे। अब ये वाला तो कॉट में इजी है, आपको बस रिवर्स में इसको अपोजिट करके ऐसे ही उतार देना है, जैसे ये नॉट डिफाइंड हो जाएगा। और ये रूट थ्री का रूट थ्री, वन का वन और वन अपॉन रूट थ्री और ज़ीरो का ज़ीरो। अब देखिए आपने ये चार तो कर लिए, अब सेक वाले में क्या करेंगे, इस कॉस का रेसिप्रोकल कर देंगे, जैसे इस वाले का इन दोनों का, बस आपको इनमें मैंने बताया बस ये और ये और इनको करना है, अगला वाला तो खुद हो जाता है। तो आपने साइन को लर्न कर लिया, टेन को हमने डिवाइड करके कर लिया, इसका ये हो गया। अब सेक वाले में आपको कॉस की ज़रूरत पड़ेगी। तो देखिए अब सेक का करना है तो हम कैसे करते हैं, हम वन का रेसिप्रोकल कर देंगे, तो वन का रेसिप्रोकल क्या करेंगे, करेंगे तो आएगा वन, क्योंकि वन अपॉन वन तो वन ही होता है, आप ऊपर लिखिए या नीचे लिखिए। रेसिप्रोकल मतलब होता है ऊपर का नीचे नीचे, जैसे आप अगर टू अपॉन थ्री है तो अगर आप इसका रेसिप्रोकल करते हैं तो थ्री अपॉन टू हो जाता है, ठीक है। इस ये नीचे वाला इधर आ जाता है, ये ऐसे, तो ऐसे ही अगर वन अपॉन वन है तो ये हो जाएगा। तो देखिए अब three root three upon two है तो टू अपॉन रूट थ्री हो जाएगा, और वन अपॉन रूट टू है तो रूट टू ही रहेगा क्योंकि नीचे तो वन लिखते नहीं है। उसके बाद वन अपॉन टू है तो टू हो जाएगा। उसके बाद ज़ीरो, ज़ीरो का नॉट डिफाइंड हो जाएगा। तो देखिए ये तो आपने कर लिया आसानी से। अब इस वाले को आप ऐसी रिवर्स में अपोजिट में लिख देंगे, जैसे नॉट डिफाइंड इधर, नॉट डिफाइंड, उसके बाद टू, रूट टू और टू अपॉन रूट थ्री और ये वन आ जाएगा। तो देखिए इतना इजी, बस आपको एक लर्न करने की ज़रूरत पड़ी और बाकी तो आपने अपनी मर्ज़ी से इन्हीं से कर दिया। तो देखिए एक बार हम फिर से सब पे नज़र डाल लेते हैं। देखिए सबसे पहले साइन को आपको लर्न करना पड़ेगा पड़ेगा, उसके बाद कॉस इसका अपोजिट करके लिख देंगे, उसके बाद टेन को आपको इनसे डिवाइड करना पड़ेगा, उसके बाद कॉट में आप बस इसको अपोजिट करके लिख देंगे और सेक में आपको कॉस का रेसिप्रोकल करके बस लिख देना है, उसके बाद कोसेक में अपोजिट करके लिख देना है। देखिए इतनी इजी टेबल हमने कितनी जल्दी कर दी। आई होप, मुझे उम्मीद है कि आपको ये trigonometry table का ट्रिक बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा और मैं उम्मीद करती हूँ कि जब आप अपने बोर्ड के पेपर में ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तब आप इस टेबल को आंसर शीट के बैक साइड में आप टू मिनट्स में ड्रॉ करेंगे और एग्ज़ाम में आए इस चैप्टर से रिलेटेड हर क्वेश्चन को आप आसानी से सॉल्व कर देंगे। Thank you.